कस्टमर साइड approach इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ पर हम कस्टमर्स को कैलकुलेट करके मार्केट का पता कर रहे हैं।
कस्टमर साइड approach एक क्विक कैलकुलेशन के लिए अच्छा है। बहुत कम इंफॉर्मेशन से आप market size को एक एस्टिमेटेड साइज निकाल पाते हैं, लेकिन ये बहुत एक्यूरेट नहीं होता। एक एरिया में दस हज़ार फैमिली रहती है और एक फैमिली में चार लोग हैं, यानी four into ten thousand that is forty thousand people. और हर आदमी एक महीने में एक साबुन का इस्तेमाल करता है, यानी हर महीने चालीस हजार साबुन इस्तेमाल होते हैं। एक साल में चालीस हजार into twelve, four lakh eighty thousand साबुन। अब इस पूरे साबुन के मार्केट में हमारे कितने साबुन बिकेंगे वो हमारी मार्केट शेयर बताएगा, पर इसकी बात हम अभी नहीं करेंगे।
कस्टमर साइड approach वहाँ यूज करी जाती है।
जहाँ हमें इन्वेस्टमेंट्स के ऑप्शंस देखने होते हैं। अगर आप बिजनेसमैन हैं तो आपको पता करना होता है कि मैं इस मार्केट में क्यों जाऊं, क्योंकि अगर आप दूसरी स्ट्रेटजीज पे जाएंगे तो बहुत मैन पावर लगती है, बहुत सारा पैसा खर्च होता है।